नहीं निकलेंगे तो हमारा बाल बच्चा चार गो पाँच गो जो भी है वो भूखे मर जाएंगे। अब ठंड रहे चाहे भगवान के यहाँ से पत्थर पड़े या बारिश पड़े या कुछ भी पड़े सर, हम लोग को तो पेट के पालने के लिए निकलना ही होगा।
राज्य में पछुआ हवा थमने के बाद वातावरण में कोहरा काफी बढ़ गया है। कोहरे के कारण लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। शनिवार की सुबह प्रदेश के विभिन्न इलाकों में कोहरा छाया रहा। दिन चढ़ने के साथ कोहरा साफ होने की उम्मीद जताई थी। सर्दी के कारण पटना के पार्क मैदान खाली पड़े हैं। अति आवश्यक कार्य से ही लोग घरों से बाहर निकल रहे हैं। कोहरे के कारण सड़कों पर वाहन चलाने में भी लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। कोहरे के प्रभाव से ट्रेन और हवाई यात्रा भी काफी प्रभावित है। शुक्रवार को बिहार में घने कोहरे की स्थिति बनी रही। पटना, भागलपुर, गया, पूर्णिया में सुबह से घना कोहरा से जनजीवन प्रभावित हुआ। पटना में सुबह साढ़े सात बजे मात्र 50 मीटर की विजिबिलिटी थी। शुक्रवार को दिन में साढ़े दस बजे 1000 मीटर की दृश्यता हुई तो इसके बाद विमानों की आवाजाही सुनिश्चित हुई। गया में न्यूनतम पारे में पिछले 24 घंटे में दो डिग्री की गिरावट दर्ज की गई। पूर्णिया में तीन डिग्री पारा नीचे आया। दिन भर आसमान में धुंध की स्थिति बनी रही। यही वजह है कि राज्य में लगभग सभी शहरों में अधिकतम तापमान में गिरावट आई। पटना में यह गिरावट डेढ़ डिग्री तक दर्ज की गई। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार अगले 24 घंटे में ठंड की स्थिति ऐसी ही बनी रहेगी। दिन के तापमान में आंशिक सुधार हो सकता है। रात के तापमान में विशेष बदलाव के आसार नहीं है। अब भी सूबे के लगभग सभी शहरों में अधिकतम पारा सामान्य से तीन डिग्री नीचे बना हुआ है। इस वजह से दिन में ठंड की स्थिति रहती है। बिहार में सबसे कम पारा पाँच दशमलव छह डिग्री गया में दर्ज किया गया। पिछले 24 घंटे में राज्य में मौसम शुष्क बना रहा। हवा की गति शांत बनी हुई है। यही कारण से कोहरे की घनत्व में बदलाव नहीं आया है। पीएमसीएच के हार्ट रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अशोक कुमार का कहना है कि कोहरे की वजह से लोग घर में रहे, खासकर बुजुर्ग लोग घर से बाहर न निकले और वर्तमान मौसम में घर से बाहर निकलना उनके लिए खतरनाक साबित हो सकता है। घर के अंदर बुजुर्ग बीपी एवं शुगर की दवा लेते रहें, खाने पान पर भी ध्यान दें। बुजुर्गों के साथ साथ बच्चों के स्वास्थ्य के प्रति ध्यान देना बहुत जरूरत है। अभिभावक कोशिश करें कि बच्चे खुले में घूमने न जाए। वातावरण को काफ़ी गर्म रखना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए लोग घरों में हीटर आदि का इस्तेमाल कर सकते हैं।
क्या करें सर सरकार देने से कुछ लकड़ी व्यवस्था हो जाता है तो कुछ गरीब के राहत होता है। गरीब लोग हैं हम लोग कूड़ा करकट चुन के जला रहे हैं।